अलिगर्ड के थाना कुआर से इलागे में मजार पर चादर चढ़ाने जा रहे परिवार पर युगकों ने चाकू से हमला कर दिया बच्चे के अपहरड की कोशिश के विरोत करने पर बच्चे की माँ और उसके जेट पर किया हमला चाकुबाजी में घायलों का जिला स्पिताल में चल रहा है उपचार अलिगड के थाना बनादिवी इलाके के छतारी कमपाउन के रहने वाली है हिना अपने परिवार के लोगों के साथ नगला पटवार इसीत मजार पर चाधर चलहाने जा रही थी इसी दोरान उनके ए रिक्षा के बीचे दो बाइक पर सवार चार युवक आ गए जिनोंने हिना के बेटे को जबरन अपहरण करने की कोशिश की तो जेट वहिना के द्वारा विरोध करने पर युवकों निस चाकुऊ अनुकिली चीजों से हामला कर दिया शोर शराबा सुनकर आसवाज के रहगीर आ गए जिनको देखकर अग्यात युवक फरार हो गए गायलों को उचार के लिए जलास फताल लाया गया गया गायलों का उचार जारी है पिर्टों के द्वारा इस मामले की सूचना पुलिस को दी गई है और अब इस मामले की तहरीर दो ग्यात और दो अग्यात योखों के वरुद थाना कौरसी में दी गई है पूरे मामले के पुलिस गहनता से जाच परताल कर रही है उसके लावा गटना के पीछे क्या कारण है उनका भी पता लगाने की कोशिश कर रही है हाला कि इस संबन्द में पुलिस का कोई आलादिकार इस बारे में कुछ बोलने को तयार नहीं है पुलिस ने मामले की तहरीर लेकर मुकदमा पंजिकरित करने का पेड़ित परिवार को आश्वाशन दे दिया है अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिर कब तक पुलिस पूरे मामले की तह तक पहुच पाएगी और हमला करने वाले बदमाशों को पकड़ पाएगी तो अडेकर ने बई बचे क्या है अडेकर चोटे भाई को तैसाम्स का जान पाइग तो technology तो अपी पैपर कम आप से आई बिंडेनुस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबायादर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें